दोस्तो जब स्टिफेन होकिन से ये पूछा गया कि पिर्थिवी से मानों सभेता कैसे खत्म होगा तो उन्होंने ये तीन भविस्वानिया की थी नमबर वन इस्टिफेन होकिन्स का ये मानना था कि जिस तरह हुमस रोबोट्स को बनाते जा रहे हैं लेकिन एक समय ऐसा आएगा जब रोबोट्स बहुती ज़्यादा एडवांस हो जाएंगे और वो खुदी रोबोट्स को बनाने लग जाएंगे और हम इंसानों पर भी पूरी दरिके से कंट्रोल पा लेंगे नमबर टू इस्टिफेन होकिन्स का ये भी कहना था कि अगर पिर्थवी पे इंसान मिल जूलके ना रहे तो एक समय ऐसा भी आएगा जब इंसान आपस में ही लड़कर निकुलियर वार कर देंगे और ये वही समय होगा जब पिर्थवी में से हम इंसानों का नाम उनिसान मिट जाएगा नमबर थ्री इस्टिफेन होकिन्स ने मरने से दो होते पहले ही 2018 के एक थाइलर रिसर्च पेपर ये स्मूत एकजिट फ्रॉम एक्स्टरनल इंफलेशन को पब्लिस किया था जिसमें उन्होंने बताया था कि जिस तरह से हमारे यूनिवर्स तेजी से एक्सपेंड होते जा रहा है एक समय ऐसा भी आएगा कि हमारे यूनिवर्स को एक्सपेंड होने के लिए एनरजी कम पड़ जाएगी और फिर तेजी से ये सिकूर ने लगेगा तो आपको क्या लगता है कि धर्पी से इंसानों और खात्मा कभी होगा अपनी राय हमें कमेंड में बताईए